तुमको बहुत देर से देख रहे हैं, Subscribe नहीं कर रहे हो। Subscribe करो Dj Rock चैनल को और बेल आइकन को दबाओ डीजे की जानकारी सबसे पहले देखने के लिए।
तो भाई लोग आज के वीडियो में हम बात करेंगे एसएलबी का एम्पलीफायर वर्सेस एनएक्स ऑडियो का एम्पलीफायर। मॉडल नंबर के बारे में बात करते हैं तो एक है BL14 और एक एम्पलीफायर है MT1601। बात करते हैं यहाँ पर दोनों एम्पलीफायर का प्राइस कितना होगा, इसमें क्या क्या आपको स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाता है, जैसे कि आपको यहाँ पर आउटपुट कितना मिल जाता है पर चैनल, eight ohms, four ohms, two ohms, और यहाँ पर आपको डंपिंग फैक्टर कितना मिल जाता है, और यहाँ पर आपको कौन सा क्लास का एम्पलीफायर मिल जाता है, एम्पलीफायर का वेट कितना होगा, प्राइस कितना होगा, ये सारी चीज़ें हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो के थ्रू। सो पहले आप कमेंट देख सकते हो, ऑल टाइम मस्ती के तरफ से कमेंट आया है भाई Slv BL14 versus MT1601। सो इनका कहना यह है कि दोनों एम्पलीफायर का कंपेयर वीडियो बनाइए। तो चलिए आज के वीडियो में हम ये भी देख लेते हैं कि दोनों एम्पलीफायर में से कौन सा एम्पलीफायर तगड़ा होने वाला है। तो वीडियो का लास्ट तक जरूर देखते रहिएगा और Like Share जरूर करिएगा, Subscribe जरूर कर लीजिएगा अगर अभी तक चैनल में नए हो तो। सो यहाँ पर बात करते हैं Slv BL14 amplifier plus MT1601, मतलब एनएक्स ऑडियो MT1601। सो यहाँ पर एम्पलीफायर के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर जो है Slv BL14 है वो है आपका सात हज़ार वाट का एम्पलीफायर, और जो आपका एनएक्स ऑडियो का प्रोटॉन MT1601 जो आपका एम्पलीफायर है वो है आपका छः हज़ार वाट का एम्पलीफायर। सो यहाँ पर कहीं ना कहीं आपको छः हज़ार वाट के एम्पलीफायर में आपको आउटपुट कम देखने को मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि यह छः हज़ार वाट का एम्पलीफायर है। लेकिन यहाँ पर प्राइस रेंज है वो आपको अंतर आपको देखने को मिल जाएगा। MT1601 में आपको प्राइस जो है थोड़ा बहुत आपको हाई पड़ेगा और BL14 में आपको प्राइस जो है कम पड़ेगा। सो प्राइस के बारे में भी हम डिस्कस कर लेंगे, लेकिन पहले हम बात कर लेते हैं कि दोनों एम्पलीफायर में से कौन सा ज़्यादा पावरफुल है। सो यहाँ पर हम बात करते हैं Slv BL14 के बारे में, क्या क्या हमें आउटपुट कितना मिल जाता है। यहाँ पर एट ओम्स के ऊपर दो हज़ार वाट का पर चैनल आउटपुट आपको मिल जाता है BL14 में, और अगर आप चार ओम के ऊपर चलाते हो तो अट्ठाईस सौ वाट का आउटपुट आपको मिल जाएगा पर चैनल, और टू ओम्स के ऊपर अगर आप चलाते हो तो तीन हज़ार पाँच सौ वाट का पर चैनल आउटपुट आपको मिल जाता है। ब्रिज मोड के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर एट ओम्स के ऊपर पाँच हज़ार छः सौ वाट का आउटपुट आपको मिल जाएगा। ब्रिज मोड फोर ओम्स के ऊपर हम बात करते हैं तो सात हज़ार वाट का आउटपुट आपको मिल जाएगा। डंपिंग फैक्टर के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर एक हज़ार का आपको डंपिंग मिल जाता है, जो कि काफ़ी सही है। और यहाँ पर क्लास के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर के एच का यहाँ पर आपको क्लास मिल जाता है, मतलब टेक्नोलॉजी जो यूज़ किया गया है वो है के एच, मतलब यहाँ पर कुछ एडवांस यहाँ पर यूज़ किया गया है, जैसे कि क्लास एच सो यहाँ पर ये है के एच। वेट के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर छत्तीस के जी का एम्पलीफायर आपको पड़ेगा एस एल बी का जो आपका है बी एल चौदह। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर N X audio Proton M T सोलह जीरो एक के बारे में, यहाँ पर इसका आउटपुट आपको कितना मिल जाता है। सो यहाँ पर एट ओम्स के ऊपर सत्रह सौ वाट का पर चैनल आउटपुट, फोर ओम्स के ऊपर बाईस सौ पचास वाट का पर चैनल आउटपुट, टू ओम्स के ऊपर तीन हज़ार वाट का पर चैनल आउटपुट। एंड यहाँ पर ब्रिज मोड के ऊपर हम बात करते हैं तो यहाँ पर एट ओम्स के ऊपर बयालीस सौ वाट का आउटपुट एंड यहाँ पर ब्रिज मोड फोर ओम्स के ऊपर पाँच हज़ार दो सौ वाट का आउटपुट। डंपिंग फैक्टर के बारे में बात करते हैं, यहाँ पर एक हज़ार आपको मिल जाता है, जो कि सेम आपको मिल जाता है। क्लास के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर क्लास जो है आपको एच में मिल जाता है। और वेट के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पर सैंतालीस के जी का एम्पलीफायर है, मतलब कि ग्यारह के जी आपको भारी पड़ेगा एम टी सोलह जीरो एक, मतलब कि यहाँ पर हेवी हम कह सकते हैं, ज़्यादा वजन वाला एम्पलीफायर है एम टी सोलह जीरो एक। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर दोनों एम्पलीफायर का प्राइस लगभग कितना होने वाला है, फिर हम डिस्कस करेंगे कौन सा एम्पलीफायर लेना चाहिए। तो यहाँ पर बावन हज़ार के आसपास में आपको मिल जाएगा एस एल बी का बी एल चौदह। प्राइस ऊपर नीचे हो सकता है, ये मैं आपको अप्रॉक्स प्राइस बता रहा हूँ। सो यहाँ पर अंदाज़ा आप लगा सकते हो कि प्राइस डिफरेंस आपको कितना पड़ जाएगा। So S L V B L चौदह बावन हज़ार के आसपास आप पकड़ के चलो, और एन एक्स ऑडियो का प्रोटॉन एम टी सोलह जीरो एक लगभग अंठावन हज़ार के आसपास मान के चलो, इतना भी आपको मिल जाएगा। प्राइस के बारे में बात करते हो तो यहाँ पर छः हज़ार के आसपास आपको डिफरेंस पड़ जाएगा। छः हज़ार आपको महंगा पड़ेगा एम टी सोलह जीरो एक और छः हज़ार सस्ता पड़ेगा Slv BL14। अब बात कर लेते हैं दोनों एम्पलीफायर में से कौन सा एम्पलीफायर लेना चाहिए। सो यहाँ पर दोनों एम्पलीफायर में से कोई भी एम्पलीफायर आप ले सकते हो, दोनों एम्पलीफायर अच्छे हैं। अब यहाँ पर जो अपने भाई का जो कमेंट था वो थोड़ा सा अधूरा था। यहाँ पर आपने अगर बताया होता कि आपके पास इतने हज़ार वाट का बेस है, दो बेस या फिर चार बेस इतने हज़ार वाट करके है, कौन सा एम्पलीफायर हमें लेना चाहिए दोनों में से, तो मैं यहाँ पर आपको काफ़ी अच्छे से क्लियर बता सकता था। लेकिन यहाँ पर अगर आप अधूरा कमेंट किए हो, जो कि दोनों एम्पलीफायर का कंपेयर वीडियो अगर बनाना है तो मैंने आपको बताया है इस वीडियो में। लेकिन आपको अब यहाँ पर आपको यह देखना है कि आपका स्पीकर्स कितने वाटेज का है, उस हिसाब से आप एम्पलीफायर चूज़ कीजिए। जैसे कि मैंने यहाँ पर आपको स्पेसिफिकेशन बता दिया है दोनों एम्पलीफायर का। तो यहाँ पर आपको स्पीकर्स देखना है, अगर आपके पास पंद्रह सौ से लेकर के सत्रह सौ वाट का स्पीकर दो बेस आपको चलाना है तो आप एम टी सोलह जीरो एक ले सकते हो। अगर आप यहाँ पर दो हज़ार वाट या फिर बाईस सौ वाट के स्पीकर आप चलाना चाहते हो तो एस एल बी का बी एल चौदह ले सकते हो। यहाँ पर एम टी सोलह जीरो एक में भी आपका स्पीकर जो है दो स्पीकर आप चला सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन अगर हम फोर ओम्स के ऊपर बात करते हैं, मतलब चार बेस एक एम्पलीफायर में और चार बेस दूसरे एम्पलीफायर में, मतलब एम टी सोलह जीरो एक में चार बेस और बी एल चौदह में चार बेस। अगर हम यहाँ पर चार बेस चलाते हैं, मतलब फुल लोड के बारे में हम बात कर रहे हैं, कम लोड में भी आप चला सकते हो, लेकिन अगर हम ज़्यादा से ज़्यादा अगर हम यहाँ पर लोड डालते हैं तो हम कितना डाल सकते हैं। तो यहाँ पर एम टी सोलह जीरो एक में आप डाल सकते हो पंद्रह सौ वाट का चार बेस, जो कि उसका वॉइस कोयल रहेगा, चार इंच का वॉइस कोयल रहेगा या फिर ज़्यादा से ज़्यादा साढ़े चार इंच का वॉइस कोयल रहेगा।
और अगर हम बात करते हैं BL14 के बारे में तो यहाँ पर 1500 वाट का आप 5 इंची में भी आप चला सकते हो या फिर 1600 वाट का भी आप चार बेस चला सकते हो इसमें। सो, ये आपको डिफरेंस आपको चेक करना पड़ेगा, आपके स्पीकर्स कितने वाटेज का है वो आपको देख के लेना पड़ेगा। दोनों एम्पलीफायर सही है। अगर हम दोनों एम्पलीफायर को देखते हैं, मतलब कि अगर हम स्पीकर्स नहीं देखेंगे कि हमारे पास कितने वाटेज का है, या फिर ओनली आपको एम्पलीफायर ही लेना है, काफ़ी हैवी एम्पलीफायर लेना है, कम प्राइस में अच्छा एम्पलीफायर आपको लेना है, तो आप बिल्कुल आप Slv BL14 में जा सकते हो, क्योंकि आपको कम प्राइस में काफ़ी ज़्यादा आउटपुट आपको मिल जाते हैं और काफ़ी अच्छा भी एम्पलीफायर है। लेकिन आपका जो MT1601 है यह भी काफ़ी तगड़ा एम्पलीफायर है, काफ़ी हैवी एम्पलीफायर है। अगर हम बात करते हैं तो ये भी काफ़ी तगड़ा और काफ़ी पावरफुल एम्पलीफायर है। यहाँ पर अगर आप इस एम्पलीफायर को भी लेते हो तो काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स आपको मिल जाएगा। यहाँ पर बात करते हैं तो रीसेल वैल्यू अगर हम देखते हैं दोनों एम्पलीफायर का अगर रीसेल वैल्यू के बारे में बात करते हैं तो MT1601 का रीसेल वैल्यू काफ़ी ज़्यादा मिलेगा compare to Slv BL14 के हिसाब से, क्योंकि MT1601 काफ़ी पॉपुलर एम्पलीफायर है। सो यहाँ पर इसका जो है काफ़ी ज़्यादा आपको जो है रीसेल वैल्यू मिलेगा और काफ़ी जल्दी बिक भी जाएगा। सो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान में रखना पड़ता है। सो फाइनली यहाँ पर हम बात कर लेते हैं कि कौन सा एम्पलीफायर हमें लेना चाहिए। सो यहाँ पर दोनों एम्पलीफायर में से आप कोई भी ले सकते हो, मेरे तरफ से दोनों रिकमेंडेड है। लेकिन अगर हम इस वीडियो में बात कर रहे हैं कंपेयर वीडियो के बारे में, तो यहाँ पर कम प्राइस में ज़्यादा आउटपुट जो एम्पलीफायर आपको दे रहा है वो एम्पलीफायर आप ले सकते हो और काफ़ी अच्छा भी है, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। इंडियन एम्पलीफायर है, कोई दिक्कत नहीं आएगी। सो यहाँ पर Slv BL14 आप ले सकते हो, विनर आपके यही रहेगा दोनों एम्पलीफायर में से। तो आज के वीडियो में बस इतना ही था दोस्तों। वीडियो को Like करिएगा, Share करिएगा अपने दोस्तों के साथ। चैनल में अगर अभी तक नए हैं तो नीचे जाकर Subscribe कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल में सेट कर लीजिएगा ऐसे ही वीडियो देखने के लिए। और अगर आपको दोनों एम्पलीफायर का लोड कैलकुलेशन के बारे में जानना है कि हम इसमें कितने हज़ार वाट का बेस चला सकते हैं, दो बेस, चार बेस, ये सारी चीज़ें अगर आपको देखना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में दोनों एम्पलीफायर का वीडियो मिल जाएगा सारा डिटेल्स के साथ, तो वो आप चेकआउट जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।